तो क्या हाल चाल है भाई लोगों, मैं उम्मीद करता हूँ सभी लोग आप बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड पावरफुल होने वाली है, क्योंकि यार यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ में एक स्ट्रेटेजी को डिस्कस करने वाला हूँ और वीडियो आपको यार टिल the and देखनी है, क्योंकि यार यहाँ पर पहले हम आसान तरीके से हमारी स्ट्रेटेजी को समझेंगे, उसके बाद मैं आप लोगों को प्रूफ करके दिखाऊंगा कि ये स्ट्रेटेजी कितने परसेंट वर्किंग है, कितना काम ये हमें करके देती है, कितना रिजल्ट हमको इस स्ट्रेटेजी से मिल रहा है, ठीक है, वो सारी चीज़ें होंगी। साथ में यार मैं कुछ आपको अपने प्रो टिप्स एंड कुछ प्रो सीक्रेट्स आपको शेयर करूंगा ताकि आप लोगों की हेल्प थोड़ी सी हो जाए मेरी वजह से, ठीक है। तो बिना किसी तरीके चलो यार ये वीडियो में स्टार्ट करते हैं। कि मैं अपने olymp trade के लाइव अकाउंट में लॉग्ड इन हूँ और यहाँ पर जो मेरा बैलेंस है वो five thousand nine hundred four dollars का अमाउंट पड़ा हुआ है। इसको यार यहाँ से मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ। जब तक ये रिफ्रेश हो रहा है तब तक यार एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ, जो भी स्ट्रेटेजी मैं बताता हूँ, जो स्ट्रेटेजी ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, सारी स्ट्रेटेजीज वर्किंग है। किसी भी अदर प्लेटफॉर्म पे आप उनको यूज़ कर सकते हो, इम्प्लीमेंट कर सकते हो या उनको आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो ये जब तक रिफ्रेश हो रहा है तब तक यार हम क्या करते हैं, हो ऑलरेडी हो गया, अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं, कुछ नहीं कर सकते यार, ये रिफ्रेश हो गया, ठीक है। चलो तो क्या करूंगा मैं, इंडिकेटर के आइकन पर मैं क्लिक करूंगा और एक इंडिकेटर को यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूंगा। इंडिकेटर का नाम मैं बता देता हूँ, ये स्टॉकिस्टिक के जस्ट नीचे आपको मिल जाएगा DeMarker, ठीक है। अब यार इस इंडिकेटर को मैं सिंपल से सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, आप लोगों को भी बड़े ध्यान से समझना है, ठीक है। तो इसको मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा मैं ऐसे एक इसको मैं यहां पर पिक कर लेता हूं। आ, इसको यार एक बार अगेन मैं पिक करना चाहूंगा यहाँ पे ऐसे, ताकि कुछ चीजें हैं जो मैं आप लोगों के साथ में क्लियर करना चाहता हूँ। देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो इंडिकेटर मैं बताऊंगा, इसके बारे में जो चीजें मैं बताऊंगा वो एक मिनट के चार्ट के टाइम फ्रेम पे है, ठीक है। अगर वो पाँच मिनट का भी मैं करता हूं या टू मिनट का भी करता हूं तो ये इंडिकेटर उसी के हिसाब से इसकी मूवमेंट हो जाती है, ठीक है, उसी के हिसाब से इसका सारा इंटरफेस चेंज हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि ये यार फोर्टीन यहाँ पर है, ये फोर्टीन पीरियड का यार ये आपका DeMarker कैलकुलेशंस करके आपको ये ग्राफ को यहाँ पे हमें शो कर रहा है, ठीक है। बहुत सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ, बहुत सिंपल तरीके से आपकी आप भी थोड़ा समझने की कोशिश करना, ठीक है। इंप्लीमेंट कैसे करेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक आपको मिडिल लाइन ये दिख रही होगी एंड इसमें फिर ये एक लोअर लाइन है एंड एक ये आपका अपर लाइन है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ये जो देखो यहाँ पर आपको देखने को पता चल रहा होगा, जब ये देखो ये रेड लाइन के नीचे मेरा ये ये इंडिकेटर है, ठीक है। ये इसकी मूवमेंट जो हो रही है वो नीचे हो रही है, मतलब जो मेरा लोअर लेवल है उससे आपकी मूवमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल रही होगी। तो ये मेरा जो होता है ओवर what reason आप इसको बोल सकते हो, मतलब जब इस लेवल में जाता है तो हम बाई कर सकते हैं, और ये आप बोल सकते हो ओवर सॉल्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जब आपका ज़्यादा मूवमेंट होता है तो हम इसको सेल कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके लेवल होते हैं, जो लाइंस जो ड्रॉ होती हैं उनकी जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यार इस इंडिकेटर को समझने के लिए आपको कोई मैथमेटिकल फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। अब यार ये इंडिकेटर काम कैसे करेगा मैं वो बताता हूँ आपको। तो अगेन अब सिर्फ मैं इंडिकेटर को यहाँ पर लूँगा, बाकी कुछ नहीं लूँगा, सिर्फ इंडिकेटर को पिक करूँगा। यार देखो यहाँ पर मैं बताऊं उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लो, जहाँ पर मैं आपको प्रोमो कोड्स देता रहता हूँ। आप लोगों के क्या फीडबैक रहते हैं, तो यहाँ पर जो भी लोग देखो ये मालदीव से भाई जो देख रहे हैं, मतलब बहुत सारे लोगों के फीडबैक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे और गिव अवेज होते रहते हैं, उनके रिजल्ट्स, उनके फीडबैक, बहुत सारी चीज़ें मैं यार आप लोगों के साथ में यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। तो बहुत अच्छा आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिलेगी। लिंक यार आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से टेलीग्राम का फ्री ग्रुप यार ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद चलो हम आ जाते हैं इंडिकेटर पे। तो ये रहा मेरा इंडिकेटर। Now यार ट्राई करो, जो चीज़ें समझा रहा हूँ उनको बड़े आसानी से समझने की कोशिश करना कि देखो कुछ चीज़ें मैं क्लियर कर देता हूँ आपको। आप लोगों ने ये तो बहुत सुना होगा कि जब ये मेरा एक ये रीज़न होता है, एक मेरा ये रीज़न होता है, तो जब मेरा ओवरसोल्ड रीजन में होता है तो हमको बाई करना चाहिए, और जब हमारे ओवर बॉट रीजन में होता है तो हमको सेल करना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी आपने बहुत ज़्यादा जगह पर देख रखी होंगी। यार इस इंडिकेटर का एक सीक्रेट मैं आज आपको बताने वाला हूँ, रिवील करने वाला हूँ, ठीक है, वो ध्यान से समझना। तो वो सीक्रेट है मेरा कि जो मेरा ये मिडिल बैंड है, मिडिल जो मेरा लेवल है, जब मार्केट इसको क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाएगा तो हम अप ट्रेड लेंगे, और जब मार्केट इसको डाउन डायरेक्शन में आएगा क्रॉस करके तो हम डाउन डायरेक्शन की ट्रेड लेंगे, ठीक है। इससे ज़्यादा सिंपल यार मैं कुछ आपको बता नहीं सकता हूँ। ये हो गया मेरा एक चीज़। दूसरी चीज़, मैं वो सारे पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ कहाँ कहाँ पर आप एंट्री कर सकते हो, ठीक है, और कहाँ कहाँ पे आप एंट्री नहीं कर सकते, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। एक मेरा ये लेवल हो गया। दूसरा मैं आपको बताता हूँ एक और जगह, एक और एंट्री पॉइंट, वो क्या है, ये मेरा जो अपर बैंड आप इसको बोल सकते हो, अपर लेवल मैं बोलूँ, कुछ भी बोलो आप समझो बस। जब इसको क्रॉस करके मार्केट अप डायरेक्शन में जाता है then I can also put upward direction trade, and जब इसको क्रॉस करके डाउन डायरेक्शन में आता है तो then I can also put a down direction trade, क्लियर है? ठीक है, तो ये मेरा हो गया। अब ये बात ठीक है कि ओवरबोट रीजन में, ओवरसोल्ड रीजन में वो हम करेंगे, वो सब करते हैं, वो सब बताते हैं, लेकिन मैं आपको बेस्ट एंट्री पॉइंट्स बता रहा हूँ। इस इंडिकेटर को आप कैसे बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुली यूज कर सकते हो। अब यार इसको मैं प्रो लेवल पर लेकर के जाऊंगा, इसको मैं प्रो वर्जन में बताऊंगा, तो वो कब बताऊंगा, अभी बताऊंगा। इसको यूज कैसे करूंगा वो बताता हूँ। तो भाई ये मेरे एंट्री पॉइंट्स होने के तरीके मैंने आपको बता दिए कि जब इसको क्रॉस करके अप जाएगा तो अप लेंगे, डाउन जाएगा तो डाउन लेंगे, मिडिल बैंड को क्रॉस करेगा तो अप या डाउन हम ट्रेड ओपन करेंगे। भाई इसको मैं कर लेता हूँ बड़ा, जूम कर लेता हूँ। अब देखो यार, कोई भी इंडिकेटर जब आप यूज करते हो और जहां पर मार्केट में आपको ऐसे छोटे छोटे कैंडल्स, मतलब मार्केट स्टेबल नहीं लगता या मार्केट का वॉल्यूम आपको अच्छा नहीं मिलता, तो आप वहां पर अपनी जो ट्रेड्स हैं वो अवॉइड कर सकते हो। कोई भी स्ट्रेटेजी हो, नो मैटर, ठीक है। वहां पर सिर्फ एक आप ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन की स्ट्रेटेजी को फॉलो कर सकते हो, वही की रूल है आपके मार्केट में सक्सेस होने का, ठीक है। अगर वो ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी का वीडियो नहीं देखा है तो जाकर आप देख लो, चैनल पे कहीं आपको मिल जाएगा, ठीक है। Now come back to our point. अब हम क्या करेंगे, इस स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करेंगे और इसको प्रो लेवल पे लेकर के जाएंगे। तो देखो मैं यार और ज़्यादा एक्यूरेसी इन्वॉल्व करने के लिए अब क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर इंडिकेटर के आइकन पर मैं क्लिक करूंगा और यार एक zigzag, one of my favourite zigzag six by five ratio, ठीक है, इसको हम यहाँ पर पिक कर लेंगे। सिंपल है भाई। नाउ जो कंप्लीट स्ट्रेटेजी का पैकेज है वो इंप्लीमेंट हो चुका है भाई, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कुछ चीजें हम समझ लेते हैं, कुछ नहीं बहुत कुछ चीजें समझ लेते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहां से जाऊंगा और इसको मैं पिक करूंगा। नाउ यहां से इसको क्रॉस करके अप गया था, ठीक है। तो हम क्या कर सकते थे, मैंने बताया कि जब इसको क्रॉस करके जाएगा then we can put a upward direction trade, but already यहाँ पे काफी टाइम से मार्केट अप है एंड जिगजैग हमको ये शो कर रहा है कि मार्केट का जो ये ट्रेंड है अपवर्ड डायरेक्शन का, यहाँ का high level point already created हो चुका है। तो नाउ अब हमको ये समझ जाना चाहिए कि मार्केट क्या करेगा। मार्केट अब रिवर्स बैक होगा एंड मार्केट में जो ओवरबॉट रीजन है यहाँ पर हम अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे कि हम मार्केट में अपनी जो ट्रेड है, जो एसेट है उसको सेल आउट कर सकें, ठीक है। ये यार स्ट्रेटेजी बहुत ज़्यादा सिंपल होती है, तो ये आपको समझना है। अब नाउ जो मेरे पुराने मेंबर्स हैं उनको पता करने के लिए क्या करना चाहिए, you can use guys fifteen seconds chart also, ठीक है। फिफ्टीन सेकंड्स के चार्ट में हमको क्या पता चलेगा, now come back to point, fifteen seconds अगर मैं देखता हूँ तो फिफ्टीन सेकंड्स का मार्केट is क्या हमें इसको शो कर रहा है कि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहा है डाउन डायरेक्शन में आने के लिए, ठीक है। तो ये यार मार्केट में आपको सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा, ओके, now एक मिनट के चार्ट के टाइम फ्रेम में मैं आ जाता हूँ। यहाँ पर मार्केट गैप अप से खुला है, ओपन में पंद्रह सेकंड में आपको अगर दिख रहा होगा तो गैप अप से खुला है। Now market यहाँ से अगेन ट्राई करेगा कम बैक के लिए। तो यहाँ पर बहुत जल्दी क्या हम करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, सेल आउट करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। उसके लिए हमको वेट कर लेना चाहिए। ये हो गया आपका पहला तरीका, ठीक है। दूसरा तरीका मैं आपको बताऊं, और जब तक हम वेट करते हैं तब तक यार अगर आप मेरे लाइव सेशंस ज्वाइन करना चाहते हो, live V I P signals join करना चाहते हो, जहां पर यार मैं per day five new members को गिव अवे देता हूं, जो न्यू मेंबर्स मेरे साथ में जुड़ते हैं, एंड यार जो बेस्ट पांच ट्रेडर्स होते हैं, टॉप फाइव ट्रेडर्स जो होते हैं, उन लोगों को मैं पांच मेंबर्स को गिव अवे देता हूं पर डे। एंड यार monthly I am picking fifty traders, fifty V I P traders जिनके लॉस रिकवरी की गारंटी फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी तरफ से होती है। तो नाउ यहाँ पर अगर पॉइंट की मैं बात करूँ तो क्या हो गया कि जो लो लेवल था, जो मतलब मेरा पहला वाला जो लास्ट लेवल था वो ब्रेकआउट हो गया, ठीक है। तो then market will try कि एक नया हाई को क्रिएट करेगा एंड उसके जस्ट बाद मार्केट will try कि डाउन डायरेक्शन में वो ट्रेड करेंगे, हम लोग डाउन डायरेक्शन में आएगा, ठीक है। तो पंद्रह सेकंड के चार्ट के टाइम फ्रेम पे आप क्लियरली देख पा रहे होगे कि मार्केट ऑलरेडी ट्राइंग की मार्केट डाउन आ जाए और पंद्रह सेकंड का भी एक हाई पॉइंट क्लियर हो चुका है। तो अब हमारी स्ट्रेटेजी क्या थी, पंद्रह सेकंड का मार्केट ऑलरेडी इसमें डाउन में, जैसे ही रेड ये मिडल वाले इसको क्रॉस करेगा then we will put it down direction trade. बहुत सिंपल है, मैंने आपको बताया था। जैसे इसको क्रॉस करेगा, अभी देखो कंप्लीट क्रॉस नहीं किया, मार्केट ट्राइंग की मार्केट इसमें अप जाएगा, थोड़ा सा क्रॉस करके जैसे इसको डाउन डायरेक्शन में आता है we will put it down direction trade guys, very simple, ठीक है। अब इसको मैं देख लेता हूँ। अब ये पंद्रह सेकंड में भी इंप्लीमेंट होता है और यही मार्केट का चार्ट एक मिनट में भी इंप्लीमेंट होता है। तो नाउ यहाँ पर एक मैंने डाउन डायरेक्शन में ट्रेड गाइस ओपन करी हुई है और इसका जो अमाउंट है वो सिक्स हंड्रेड डॉलर का है, ठीक है। तो छह सौ डॉलर का इन्वेस्टमेंट यार डाउन डायरेक्शन में मैंने किया हुआ है। इसका रिजल्ट अभी हमको कहाँ से पता चलेगा, तो हमारी एक्टिव ट्रेड्स में हम आ जाते हैं। छियालीस सेकंड्स इसमें बचे हुए हैं। मार्केट कभी कभी रिवर्स बैक करने का ट्राई कर सकता है। अभी यार बहुत ज़्यादा मार्केट को आपको एनालिस करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा देर तक आपको मार्केट को समझने की ज़रूरत पड़ती है हर चीज़ की तरफ से। तो यहाँ पर देखो अब ओवरसोल्ड रीजन में देखो इसको क्रॉस करके डाउन डायरेक्शन में आया, तो इसलिए मैंने जो ट्रेड ली है वो डाउन डायरेक्शन के लिए, ठीक है। और अगर मैं एक मिनट की बात करूं तो एक मिनट का चार्ट का टाइम फ्रेम आप देख पा रहे होगे क्लियरली कि जो ओवर बॉट रीजन में है, तो इसकी वजह से मैंने डाउन डायरेक्शन में अपनी सेल आउट के लिए ट्रेड ओपन करी है, ठीक है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा क्लोज है, अब इसकी क्लोजनेस हमको देखने के लिए पंद्रह सेकंड के लिए जा, चले जाना चाहिए। वहां पर यार हम ये देख सकते हैं क्योंकि मार्केट अब पंद्रह सेकंड का रिवर्स होना स्टार्ट हो गया है। अगेन यार तीन सेकंड्स बचे हुए हैं, दो सेकंड्स, और ये जो ट्रेड है यार वो हम विन कर गए, ठीक है।
इस देखो इस तरीके से यार आप अपना प्रॉफिट कर सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ें हैं एडवांस लेवल की जो मैं अब आपको बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे, वो आप थोड़ा सा ध्यान से समझो। जो मेरा ये लेवल हो जाएगा, ठीक है, ये मार्केट जब ऊपर से नीचे की तरफ आएगा तो ये सपोर्ट का काम करेगा, जो मेरा मिडिल बैंड है, market when come down from upper level to down direction, then this is also support and this one is also, ठीक है। तो ये मेरे सारे सपोर्ट हो जाएंगे जब मार्केट ऊपर से नीचे की डायरेक्शन में आता है तो, ठीक है। When market goes up, तो जब मार्केट या इस लेवल को क्रॉस करता है तो then this is behave like resistance, ये रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर सकता है and this one is also as resistance. ये चीज़ें हो गई, ये आपको बिहेव करने की आ, मिल सकता है। ये चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान में रखने की कोशिश करनी है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से समझो तो अगर मैं इस लेवल के पॉइंट की बात करूँ तो then market somewhere यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है मार्केट ऊपर करने के लिए, ऊपर जाने के लिए। तो ये दो कैंडल्स यहाँ पर रेजिस्ट हुई हैं, then market again goes up, ठीक है। इस तरीके से यार आपको मार्केट को समझना है। और यार यहाँ पर हम लोग जिगजैग को भी यूज़ कर रहे हैं, तो जिगजैग ये मेरा सपोर्ट लेवल, ये मेरा सपोर्ट लेवल में मार्केट डाउन आएगा तो जो मेरा लोएस्ट हाई है then ये रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम करेगा। तो इस तरीके से यार आप अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हो। इस तरीके से यार आप इस इंडिकेटर को यूज़ करके बहुत ज़्यादा अपने ट्रेडिंग लाइफ में, ट्रेडिंग स्टाइल में एक्यूरेसी इन्वॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ में यार एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे वी I P signals को ज्वाइन करते हो तो पर डे मैं पांच लकी मेंबर्स को फिफ्टी डॉलर का गिव अवे यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। अभी कुछ टाइम से नहीं दिया था क्योंकि मैं आउट ऑफ कंट्री था, अभी मैं हूँ तो मैं अभी स्टार्ट मैंने अगेन कर दिया है, ठीक है। और पांच जो टॉप ट्रेडर होते हैं पर डे उनको अगेन फिफ्टी डॉलर का गिव अवे चल रहा है।